Hello student, how are you? Fine, fantastic, very good. तो आज अपन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर ले रहे हैं, that is carbonyl compound organic chemistry का। ठीक है, इससे पहले हमने अल्कोहल फिनॉल कंप्लीट किया है। ठीक है, जिसको अगर देखना है, वॉच करना है तो वहाँ से प्रैक्टिस कर सकता है। तो स्टार्ट करें, व्हाट इज़ carbonyl compound. ठीक है, क्या होता है carbonyl compound? Those compound, those compound which have double bond between carbon and oxygen are called carbonyl compound. ठीक है, मतलब वो कंपाउंड इसके अंदर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होना चाहिए। ठीक है ना, तो इसमें टू टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं आपके एल्डिहाइड, एक होते हैं आपके कीटोन। ठीक है, एल्डिहाइड कीटोन आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। ठीक है, इसके स्ट्रक्चर कैसा होता है, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर एच और इधर कोई आ, कार्बन होगा। ठीक है, लेकिन कीटोन में क्या होता है कि दोनों तरफ कोई एल्किल ग्रुप होता है। ठीक है, ये छोटी सी कॉमन बात आपने पढ़ी होगी टेंथ क्लास के अंदर, इन फंक्शन ग्रुप। क्लियर। अच्छा, एक और पॉइंट पढ़ा था आपने कार्बोक्सिलिक एसिड, इसके अंदर भी क्या होता है, सी और ओ के बीच में डबल बॉन्ड होता है, है कि नहीं? हाँ, तो ये भी एक carbonyl compound होना चाहिए, है ना। बट यहाँ पर एक ऑक्सीजन आ गया, इसमें ऑक्सीजन और कार्बन के बीच ही बॉन्ड बनता है। ठीक है, तो इसको अपन carbonyl compound का डेरिवेटिव कह सकते हैं, डेरिवेटिव है। ठीक है, इसकी और भी कंपाउंड्स है, जैसे for example R C double one O C L, इसे बोलते हैं एसाइल क्लोराइड। ठीक है, R C double one O N S two, इसको बोलते हैं कार्बेनामाइड, कार्बेनामाइड। ठीक है, तो ये कुछ डेरिवेटिव्स है किसके, carbonyl compound के। और देखो R C double bond O O इधर ये भी आर, इसे बोलते हैं एसिड एनहाइड्राइड, एसिड एनहाइड्राइड। ठीक है, ये वाला ग्रुप होता है ना, ये वाला, इसको बोलते हैं एनहाइड्राइड। क्लियर, इसके दोनों तरफ कोई कार्बन अटैच हो रखा होगा, राइट। अब carbonyl compound है वो हमारी लाइफ में बहुत यूजेबल है, खूब काम में आते हैं। नाम में सुना होगा आपने एच सी एच ओ, क्या बोलते हैं इसको, फॉर्मेल्डिहाइड।
ठीक है, बायो की लैब में जो स्पेसिमेन होते हैं जिसमें सारे एनिमल्स है वो, उनके पार्ट्स सेव रखे होते हैं एक लिक्विड के अंदर, ठीक है। तो लिक्विड क्या होता है, five percent solution of the methanol, ठीक है, मिथेनल का फाइव परसेंट सॉल्यूशन है with water, it is called for formalin. क्या बोलते हैं इसको, फॉर्मेलिन बोलते हैं, ठीक है, जो कि एनिमल्स की बॉडी को प्रोटेक्ट करने में काम आता है, वो सेव रहते हैं, वैसे वो सड़ते नहीं हैं, ठीक है। और देखें compound, food item में बहुत सारे एल्डिहाइड मिल जाते हैं, लाइक that ये वाला एक एल्डिहाइड है, हम्म, इसको बोलते हैं वैनिलिन एल्डिहाइड, ठीक है, वैनिलिन, सॉरी वैनिलिन एल्डिहाइड सही है, क्लियर। इसके अलावा इनकी अच्छी स्मेल, जो बड़े compound होते हैं एल्डिहाइड वाले या कीटोन वाले, इनकी स्मेल अच्छी होती है। वैसे आपने सुना होगा, स्मेल क्या होगा नेल पॉलिश को, वो भी इस, उसके अंदर भी क्या होता है, एसीटोन होता है। क्या होता है, acetone, C S three C O C S three, तो ये भी एक तरह का कीटोन है, ठीक है। तो इनकी स्मेल अच्छी होती है, राइट। तो छोटे compound होते हैं थोड़ी उनकी स्मेल साफ होती है, कड़वी होती है, बीटर, ठीक है। बाकी जो बड़े होती है, बड़े compound होते हैं उनकी स्मेल अच्छी होती है, राइट। एक ये वाला compound भी है, हम्म, ठीक है, हाँ, इसको बोलता है सिनेमल एल्डिहाइड, सिनेमल एल्डिहाइड, ठीक है, दालचीनी में मिल जाता है ये, राइट। अच्छा, तो ये सारे compound है, ये सारे carbonyl compound है, ठीक है ना। ये कैसे हुआ carbonyl compound, यहाँ पर ये एल्डिहाइड है, सॉरी ये वाला, ये सिनेमल एल्डिहाइड, ठीक है, आप ठीक है, क्लियर। अच्छा, तो रफ कर दें इनको। What are carbonyl compound? The compound which have double bond between the carbon and oxygen are called carbonyl compound. Carbonyl compound, ठीक है। अच्छा, रफ कर रहे हैं अब इसको। अब हम इनके structure के बारे में बात करते हैं। ये सारी बेसिक पॉइंट थे structure.
In the carbonyl compound we have double bond between oxygen and carbon. ठीक है, इसके अंदर कार्बन का जो पी ऑर्बिटल्स है, ये सारे कार्बन के ऑर्बिटल्स है, ये वाले, ठीक है, वन एस टू, फिर ये टू एस टू और ये two p x, two p y और टू पी जेड। ठीक है, वैसे वैसे ऑक्सीजन के भी आएंगे, ये वाला ऑक्सीजन के two s two, two p x, two p y और टू पी जेड। ठीक है, इसमें होते हैं वन वन इलेक्ट्रॉन कार्बन के वाले, ये कार्बन के सारे और ये ऑक्सीजन के लिए। ठीक है, और यहाँ पर होता है one two three four five six. ठीक है, ये टू वाला है, राइट। अच्छा, अब होता क्या है कि कार्बन के अंदर एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है। कार्बन का जो ये वाला ऑर्बिट है, पी वाला, पी वाई वाला, इस ऑक्सीजन के पी वाले ऑर्बिटल से सिग्मा बॉन्ड क्रिएट करता है। कौन सा बॉन्ड? सिग्मा बॉन्ड। ठीक है, और ये वाला हेड टू हेड, ये वाला, ये सिग्मा बॉन्ड है, क्लियर। और जो ये वाला ऑर्बिट है जेड वाला, ये प्लेन के परपेंडिकुलर होते हैं और ऊपर से ओवरलैपिंग करते हैं। ठीक है, और क्या बनाते हैं? Pi bond. क्या बनाते हैं? Pi bond, right. इसका जो स्ट्रक्चर होता है, ज्योमेट्री, वो कैसी होती है? ट्राइगोनल प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है। ट्राइगोनल, ट्राइगोनल प्लेन, प्लेनर। ठीक है, ये प्लेन है और एक ट्राइगोनल में तीन, एक ट्रायंगल बन रहा है। ठीक है, इसके ऊपर होते हैं ये पी ऑर्बिटल्स जो कि आपस में ओवरलैपिंग करके पाई बॉन्ड क्रिएट करते हैं। ठीक है, जो इनके बीच एंगल होता है वो होता है वन ट्वेंटी का, तीनों बराबर होती है, V one twenty, V one twenty, V one twenty. ठीक है, तो ये कुछ बातें इनके स्ट्रक्चर के बारे में, राइट। और अपन जानते हैं कि जो कार्बन होता है it is less electronegative than oxygen, so oxygen will attract the electron of the carbon. यहाँ पे क्या आएगा? माइनस चार्ज, इधर क्या आएगा? प्लस चार्ज। ठीक है, तो एक डाइपोल मोमेंट जनरेट हो रहा है। क्या हो रहा है? डाइपोल मोमेंट बन रहा है, राइट। दो एटम के बीच में अगर प्लस माइनस चार्ज बनता है तो उसे बोलते हैं डाइपोल मोमेंट। पोलर compound की तरह बिहेव कर रहा है ये, ठीक है। इसलिए जो यहाँ पर carbonyl compound के अंदर जो कार्बन एटम होता है वो वर्क करता है एज अ इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। और जो ऑक्सीजन एटम क्या होता है, it will work like a nucleophile, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल।
ठीक है, न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट होगा, है माइनस के, लेकिन किस तरफ जाएगा, न्यूक्लियस तरफ में, राइट। ये इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करता है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट बातें about the structure of the carbonyl compound, ठीक है ना। डाइपोल मोमेंट की और बात करें, जो एल्डिहाइड होता है, एल्डिहाइड ये वाला, इस तरफ आर इधर एच, और एक है कीटोन, इन दोनों में से कीटोन का डाइपोल मोमेंट ज़्यादा होता है, ठीक है। आगे पॉइंट काम आएगा वाला, क्योंकि इसमें दो तरफ क्या होते हैं, बल्कि एल्किल ग्रुप होते हैं, लेकिन इसमें एक तरफ क्या आ गया, एच आ गया, ठीक है। तो इसलिए इसका जो डाइपोल मोमेंट क्या हो रहा है, ऑल ओवर ज़्यादा आता है देन एल्डिहाइड से। तो ये सारे पॉइंट आप नोट करते रहो, मैं जो बोलता हूँ वो लिखते रहो, यही आपके इंपॉर्टेंट नोट्स है, क्लियर। अच्छा, तो ये सारे पॉइंट लिखो, फिर अपन आगे और बात करते हैं इनकी, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है। बात करें, चलो फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ओके। तो फर्स्ट पॉइंट है इनकी स्टेट के बारे में। जितने भी स्मॉल कंपाउंड होते हैं, लाइक that methanol होता है, मिथेनल ये आपके गैस फॉर्म में होता है, ठीक है। इथेनल ये होता है आपका वॉलेटाइल लिक्विड, ठीक है। इसके अलावा acetone C S three C O C S three, ये होता है आपके लिक्विड फॉर्म में। इसके अलावा जो भी बड़े, अ, मॉलिक्यूलर मास वाले कंपाउंड होते हैं उनकी लिक्विड या फिर सॉलिड दोनों गैस स्टेट हो सकती है, ठीक है। सॉलिड या फिर लिक्विड, वो डिपेंड करता है कि उसका कितना नंबर ऑफ कार्बन है अदर, क्लियर। इनकी स्मेल की बात करें तो स्मेल कैसी होती है इनकी, शार्प होती है। बात की जस्ट अपने पहले, जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा शार्पनेस बढ़ेगी, increase as molecular mass increase, ठीक है। जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा उतनी शार्पनेस बढ़ती है, राइट। फिर बात करते हैं इनकी बॉइलिंग पॉइंट।
बॉइलिंग पॉइंट अगर अपन कंपेयर करते हैं विद ईथर, हाइड्रोकार्बन, अल्कोहल, तो इनका बॉइलिंग पॉइंट एल्डिहाइड और कीटोन, इनका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है then ether and then hydrocarbon. ठीक है, same point for the ketone also, right. But same in compare में अगर अल्कोहल की बात करें तो अल्कोहल का जो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। क्यों होता है? Because alcohol have hydrogen bonding between molecules, between molecules. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि जो इत-, अ, एल्डिहाइड कीटोन है इनके, अ, बॉइलिंग पॉइंट है वो ज़्यादा होते हैं किससे, then, uh, ether and hydrocarbon means alkane, alkene, alkyne whatever, और कम किससे होते हैं, अल्कोहल से। ठीक है, रीजन क्या है, क्योंकि अल्कोहल में क्या होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। ठीक है, और बात करें एल्डिहाइड और कीटोन है वो अपने सिमिलर मॉलिक्यूलर मास वाले compound के साथ कंपेयर करना है इनके बॉइलिंग पॉइंट की। सपोज अपन बात करते हैं, एक तो, अ, ब्यूटेन है C H three, C H two, C H two, C H three. ठीक है, एक डाइमिथाइल ईथर है, एक है आपके एल्डिहाइड प्रोपेनल, एक लेते हैं अपन डाइमिथाइल कीटोन, एक लेते हैं आप प्रोपेनल, प्रोपेनॉल। ठीक है, तो इनका मॉलिक्यूलर मास एवरेज इक्वली है, राइट। इसका है 58 मॉलिक्यूलर मास, ठीक है, इसे कितना आता है, इधर सी टू एस फाइव लेना पड़ेगा, 60 आता है। एल्डिहाइड कितना आता है, कैलकुलेट करो आप, आप कैलकुलेट करते रहो कितना आता है इसका, 58, इसका 58 आएगा, इसका 60 आएगा। ठीक है, तो इनके जो मॉलिक्यूलर मास है सबके सिमिलर है। अब इनके बॉइलिंग पॉइंट क्या डिफरेंट आता है, इसका होता है 273 डिग्री केल्विन, ठीक है, इसका होता है 281 राइट। तो ईथर और हाइड्रोकार्बन है, एल्केन, इनके बॉइलिंग पॉइंट में कुछ खास फ़र्क नहीं है, ठीक है ना। बट जो एल्डिहाइड है और कीटोन है, इसका होता है 322, इसका होता है 329, ठीक है, और अल्कोहल का होता है 370, राइट। ये अपन ने बात की है प्रोपेनल के बारे में, क्लियर। तो अल्कोहल होता है उनका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, है ना, और जो ईथर है और हाइड्रोकार्बन है उनके बॉइलिंग पॉइंट कम है, किससे, एल्डिहाइड और कीटोन से, ठीक है ना। ये कम है और ये क्या ज़्यादा है। अगर अपन एल्डिहाइड और कीटोन के अंदर बात करते हैं तो कीटोन का बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा होता है। क्यों होता है? बिकॉज हाँ, boiling point of ketone is more than aldehyde. क्यों? बिकॉज कीटोन होता है, कीटोन के अंदर डाइपोल मोमेंट ज़्यादा होता है देन किससे, एल्डिहाइड से, ठीक है। नेट डाइपोल मोमेंट, ठीक है, इज मोर, कीटोन में ज़्यादा होता है क्या, डाइपोल मोमेंट। इस कारण से क्या होता है कि इसके बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होते हैं, ठीक है। क्या होता है डाइपोल मोमेंट कि जो भी कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में ऑक्सीजन है हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन अपने तो अट्रैक्ट करता है, इस पर प्लस आता है चार्ज, तो ये जो नेट चार्ज डिफरेंस आ रहा है that is called dipole moment, ठीक है। और ये डिफरेंस ज़्यादा आ रहा है किसके अंदर, कीटोन में, और इसमें कम आ रहा है। अब रीजन क्या हो सकता है, क्योंकि कीटोन के दोनों तरफ क्या है, सिमेट्रिकल एल्किल ग्रुप है, लेकिन इसके अंदर एक तरफ सी एच थ्री एक तरफ एच ई आ रहा है, राइट, ये फ़र्क है। तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट था, इसको भी लिख लो आप फटाफट। फिर नेक्स्ट पर बात करते हैं, एक फॉर्मूला दे रहा हूँ बॉइलिंग पॉइंट चेक करने का। बॉइलिंग पॉइंट ये दोनों के लिए, एल्डिहाइड और कीटोन के लिए भी है। Boiling point is proportional to the molecular mass and it is inversely proportional to the branch. Branch से मतलब है अपना साइड चेन, ठीक है, 1 degree, 2 degree, 3 degree, right. It mean जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, जितना ब्रांच बढ़ेगा 3 डिग्री और एक 1 डिग्री, इतना ब्रांच बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछता अगर मैं इसके ऊपर, C H three O H C H three हाँ C H O C H two C H O और एक है आपके C H three C H two C H two C H O इनमें किसका ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट है? जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? बढ़ेगा। तो हाई किसका होगा? इसका होगा। ठीक है? ये क्वेश्चन पूछते हैं C H three C H O C H three इधर आपके सी एच और सी एच ओ ठीक है? और एक ये वाला compound है सी एच ओ ये थ्री डिग्री है, ये वन टू डिग्री है, ये है वन डिग्री ठीक है? तो किसका ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा? जितना ब्रांच बढ़ेगा उतना बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। तो कम किसका है? इसका है। हाई किसका है? इसका है। रीजन क्या है इसका? जितना ब्रांच बढ़ता है उसका जो एरिया होता है मॉलिक्यूल कम हो जाता है। अगर एरिया कम होगा, सरफेस एरिया, तो बॉइलिंग बीच के मॉलिक्यूल के बीच में जो बॉन्ड है वो कम पड़ जाएगा, वीक हो जाएगा और उतना इजीली वो टूटेगा, ठीक है? तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो रहा है इसका, ठीक है ना? तो लिखो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ रही है। और बात करें, ये रफ कर दे, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वाला, ठीक है? फिर अपन बात करते हैं सॉल्युबिलिटी के बारे में। सॉल्युबिलिटी, ठीक है? तो carbonyl compound है वो कुछ सॉल्युबल होते हैं वाटर के अंदर, because ये भी वाटर के साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हैं लाइक अल्कोहल, बट जितने जितने स्ट्रॉन्ग अल्कोहल सॉल्युबल होते हैं उतने ये नहीं होते हैं, ठीक है? Means alcohol are more soluble than carbon compound, right? तो ये carbonyl compound है, सपोज अपन यहाँ ले रहे हैं कीटोन ले रहे हैं, ठीक है? ये वाटर के मॉलिक्यूल्स है, तो यहाँ पे होती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है? इधर भी क्या होगी? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, राइट? तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग इनके अंदर ही बनती है, तो see these are sparingly soluble, sparingly soluble means कुछ हद तक सॉल्युबल है, ठीक है? ओके, अब इसके ऊपर एक फॉर्मूला है solubility, is proportional to the branch upon molecular mass. ठीक है, जितना मॉलिक्यूलर मास बढ़ेगा उतना सॉल्युबिलिटी कम, अ, कम होगी। ठीक है, और जितना ब्रांच बढ़ेगा, जितना ब्रांच बढ़ेगा उतना सॉल्युबिलिटी ज़्यादा बढ़ेगा। अगर मैं पूछता हूँ आपको कि C S three, C S two, यहाँ पर सी एच ओ है और एक इधर है सी एच थ्री टू डिग्री वाला ये, ठीक है, और एक थ्री डिग्री है, तो इसमें कौन सॉल्युबल है, मोर सॉल्युबल है, ऑर्डर लिखो। तो यहाँ ब्रांच बढ़ रहा है, ठीक है, तो सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। रीज़न वही है कि इसका सरफेस एरिया कम हो गया, सरफेस एरिया कम हो गया तो फिर आराम से इजीली वाटर के पार्टिकल्स बीच में आके बैठ सकता है, ठीक है ना। जितना सरफेस एरिया कम होगा उतना वो इजीली घुल जाएगा, राइट। तो यहाँ पर <clears throat> मॉलिक्यूल से वो सिकुड़ता है, गोल गेंद बन जाता है। जितना ब्रांच बढ़ता है वो गोल बनता है, ठीक है ना, इस कारण से वो इजीली घुल जाता है, ठीक है। मॉलिक्यूलर मास की बात करें तो यहाँ पर आप मॉलिक्यूलर मास नहीं, नहीं, नहीं चेक करोगे, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में आपको चैन चेक करनी है, ठीक है। ओके, अगर ये पूछते हैं C H three O H, C H O, C H three, C H two, C H O और C H three, C H two, C H two और सी एच ओ, ठीक है। तो मोर सोल्यूबल कौन सा है, जितना मास बढ़ेगा उतना कम होगा, तो मास बढ़ रहा है तो कम होगा, तो ये मोर सॉल्यूबल है, ठीक है। जो फॉर्मूला उसका था बॉइलिंग पॉइंट केस के अंदर, उसका उल्टा है, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करो, नोट्स बनाओ, ठीक है ना। Thank you, have a good day.